हाय गाइस, आज की वीडियो आपके बहुत ज़्यादा काम आने वाली है और बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। और आज का जो हमारा टॉपिक होने वाला है कि ऐसे चार रीज़न जिसकी वजह से आपकी स्पीड नहीं बढ़ पा रही है या फिर आपको स्पीड बढ़ाने में दिक्कत हो रही है, आज उन सब के ऊपर बात करेंगे। कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपको क्या लगता है कि आप इसकी स्पीड क्यों नहीं बढ़ पा रही है, जिससे कि मैं आपको रिप्लाई करके आपका डाउट दूर कर सकूं। और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला टॉपिक जो यहाँ पर हम कवर करेंगे वो है कन्फ्यूजन। इतने सारे मैसेजेस मुझे मिलते हैं कि भैया मेरा ये नहीं हो रहा, भैया मेरा वो नहीं हो रहा, या फिर इस तरीके से चीज़ें नहीं हो रही है, मेरी स्पीड नहीं बढ़ पा रही है। यहाँ पर सबसे जो चीज़ दिक्कत आती है वो आती है कन्फ्यूजन की। मतलब आप अपनी गेम को, अपनी इम्प्रूवमेंट देखो सब करना चाहते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं एक जो नेचुरल चीज़ होती है उसके साथ में हमें चलना है। आप कॉपी नहीं कर सकते हो किसी को या देख के अपने हर चीज़ को परफेक्ट नहीं बना सकते हो कि आप अब जैसे अगर आप मोहम्मद शमी को देखोगे एग्जाम्पल के तौर पर मैं यहाँ बात करूँ, उनका ब्रेस फ्रंट लेग नहीं होता है, लेकिन स्टिल वो बहुत ज़बरदस्त बॉल डालते हैं, एक सौ चालीस, एक सौ पैंतालीस की स्पीड में बॉल डालते हैं, अलग उनका सीम पोजीशन बहुत सुंदर जाता है, स्विंग होता है, वो सब चीज़ें होती है, निप होता है। अब अगर उनको कहो कि भाई तेरा तो ब्रेस फ्रंट लेग नहीं हो रहा यार, अपने पैर को ठीक कर, तो वो ज़्यादा तेज बॉलिंग करने लग जाएगा, वो वो करने जाएगा तो वो कहीं भी नहीं रह पाएंगे, समझ रहे हो। तो कहने का मतलब यहाँ पे हर चीज़ को परफेक्ट करने के चक्कर में आप इम्परफेक्ट हो जाते हो। मतलब आप सोचते हो कि मैं ये भी ठीक कर लूँ, बैक फुट भी ठीक हो जाए, फ्रंट फुट भी ठीक हो जाए, मेरा लोड अप सब चीज़ें हो जाए, वो हो जाए, ठीक है। बेसिक, हम बेसिक पे ध्यान रखो, बेसिक को इंप्रूव करने की कोशिश करो, लेकिन बहुत ज़्यादा टेक्निकल में घुसने की कोशिश मत करो, कंफ्यूज मत हो। आपको मैं अगर एक चीज़ बताऊँ ना, एक दिन आप बॉल करो कन्फ्यूजन के साथ में, और एक दिन बॉलिंग करना एकदम बिंदास होके, कुछ नहीं माइंड में रखना है कि बस मेरे को आके अपना बिंदास, मेरे को तेज बॉल डालनी है, मेरे को अपनी लगाना है जोर। उस दिन अपनी बॉलिंग डिफरेंट देखोगे आप। जिस दिन अगर आप सोचोगे कि मैं ये कर लूँ, मैं वो कर लूँ, उसमें क्योंकि माइंड आपका सारा इतना डिस्ट्रैक्ट हो चुका होता है, मतलब आप ए पॉइंट से बी पॉइंट आपको बॉल डालना है, एक रिदम में भाग के जाना है, एक्शन लेना, सब चीज़ें करनी है। उसके बाद में आप क्या चीज़ें कर रहे हो कि यार मेरा बैकफुट स्टिफ कॉन्टैक्ट हो जाए, मैं प्री टर्न कर लूँ, मेरा शोल्डर सेपरेशन हो जाए, मेरा ब्रेस फ्रंट लेग भी हो जाए, नहीं हो पाएगा, ऐसी कंफ्यूजन हो जाओगे। तो कंफ्यूजन को दूर करना है, और अगर आपको चीज़ों को ठीक भी करना है तो one thing at a time करें कि अगर अभी रनअप पे वर्क कर रहे हो तो रनअप को करो, बाकी चीज़ें उसके बाद दिखेंगे क्या होती है। बहुत सारी चीज़ें एक साथ करने में एकदम कंफ्यूज हो जाओगे और परफेक्ट कोई भी नहीं होता। देखो आपको मैं बताऊं, हर किसी की अपनी स्ट्रेंथ होती है, हर किसी की अपनी वीकनेस होती है, उसके हिसाब से अपनी गेम को इंप्रूव करने की कोशिश करो, रादर देन कि बस देख के कि यार उसका ऐसा होता है, इसका ऐसा होता है, ऐसे काम नहीं करते हैं चीज़ें। तो सबसे पहले चीज़ आपके दिमाग से, बिल्कुल ठंडे दिमाग से एकदम क्लियर करो कि कन्फ्यूजन मेरे को नहीं रखनी है अपनी गेम को लेके, एकदम कन्फ्यूजन दूर कर दो, मेहनत करो अच्छे से। चलते हैं दूसरे पॉइंट की तरफ। अब हमारा दूसरा पॉइंट आता है, वो है बहुत ज़्यादा जिम करना। देखो मैं आपको एक चीज़ बता दूं, cricket जो है वो एक रनिंग बेस्ड गेम है। रनिंग उसको आप कभी भी इंप्रूव नहीं कर, छोड़ नहीं सकते हो, मतलब इग्नोर नहीं कर सकते हो।
हम क्या करते हैं, जब हमको कोई बोलता है कि स्पीड बढ़ानी है तो हम सोचते हैं कि यार जिम बस चले जाए और हमारी स्पीड बढ़ जाएगी। देखो, अपने माइंड में एक चीज़ रखो, क्लियर कर लो इस चीज़ को भी, आज आपको ये डाउट क्लियर कर देता हूँ। जिम वर्क जो होता है वो दो वजह से होता है। जो आपका जो स्ट्रेंथ वर्क होता है वो इसलिए होता है कि fast bowling में बहुत ज़्यादा बॉडी पे लोड पड़ते हैं, तो उसमें आप इंजर्ड ना हो। सबसे पहला पॉइंट जिम करने का ये होता है। दूसरा कि हम पावर बना सके। अब वो पावर कब बनती है? जब हम एक्सप्लोजिव एक्सरसाइज करते हैं। तो ये दो पॉइंट होते हैं। जिम का मतलब ये नहीं कि आपने जिम में गए, हफ्ते में छः छः दिन आप जिम जा रहे हो और आपकी स्पीड बढ़ जाएगी, कभी नहीं होगा। एग्जाम्पल के तौर पे आपको बताऊंगा, लोग यहाँ पर बहुत जिम करते हैं, उनकी बॉडी बहुत तगड़ी रहती है, बहुत जान होती है उनके शरीर में। अगर आप उनसे कहोगे आप स्क्वाट उनसे हैवी मारो तो वो बहुत हैवी हैवी स्क्वाट मारते हैं, जान है उनके शरीर में, लेकिन मोबिलिटी नहीं है, फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है, तो कभी भी थ्रो नहीं कर पाएंगे जितने आप कर पाओगे। क्यों? अगर आप उनको थ्रो करने के आते हो कि पूरा ये मसल सब टाइट है यहाँ पे और स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है, साइज बहुत बढ़ा लिया है, हाथ कभी घूमेगा ही नहीं। वहीं आप, आपके अंदर आपकी बहुत फिजिक लीन है और सब चीज़ है, आप जाओगे रख के थ्रो मारोगे। तो अपने दिमाग से ये बात क्लियर करो कि बहुत ज़्यादा जिम भी नहीं करनी है आपको, हफ्ते में तीन दिन मैक्सिमम बहुत इनफ है। तीन दिन वर्कआउट करें जिम में जाके, फुल बॉडी वर्कआउट करे, पावर का वर्कआउट करे। और अगर नहीं पता क्या कैसे वर्कआउट करना है, क्या ग्राउंड ट्रेनिंग करनी है, क्या जिम वर्क करना है, तो आप मुझे मैसेज कर, कर सकते हैं, आपको ट्रेनिंग में जरूर जरूर प्रोवाइड करूँगा। तो उस चीज़ को क्लियर रखना है कि आपको जिम जाना है, लेकिन जिम जाने का हमारा गोल क्या है, हमारा पर्पस क्या है, उसको ध्यान रखना है कि हमें स्ट्रेंथ बनानी है और पावर बनानी है, इंजरी ना हो और एक्सप्लोसिव पावर हमारे बने धीरे धीरे, तो उस चीज़ का ध्यान रखना है। तीसरा पॉइंट हमारे यहाँ पर आता है रनिंग टेक्निक अच्छा ना होना या फिर गलत तरीके से रनिंग करना। कई बार मैं देखता हूँ लोग डेली बहुत एक एक घंटा भाग रहे हैं, वीक में एक घंटा या आधा घंटा जो भी आपकी लॉन्ग रनिंग है उसको वीक में सिर्फ एक दिन रखें कि आपको वो एरोबिक ट्रेनिंग या फिर आपकी एक्टिव रिकवरी के तौर पे काम करे। आपको डेली एक तरीके की ट्रेनिंग नहीं करनी कि रोज ही आप आके एक एक घंटा या आधा आधा घंटा भाग रहे हो। एक दिन हफ्ते में बहुत मोर देन इनफ है। मैं समझता हूँ कि एरोबिक ट्रेनिंग बहुत इंपॉर्टेंट होती है, स्टेमिना भी बढ़ाना होता है, करे जरूर करे, बट हफ्ते में एक दिन से ज़्यादा नहीं करना, वो सिर्फ एक दिन करे। उसके अलावा जो आपके रनिंग सेशन रहेंगे उसमें स्पीड वर्क करना है, एजिलिटी वर्क करना है, क्विकनेस वर्क करना है। जैसे कि आपकी जो ग्राउंड में जो आपकी क्विकनेस है, आपकी जो स्पीड है रनिंग की, वो सब चीज़ें इंप्रूव हो, जैसे कि आपका रनअप इंप्रूव हो, आपका ओवरऑल एक जो एथलेटिक एबिलिटी है वो इंप्रूव कर सको। तो जो इस डायरेक्शन में रनिंग करनी है कि आप वीक में एक हफ्ते लॉन्ग रनिंग कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, बट रोज ना करो उस चीज़ को, क्योंकि रोज करोगे तो आप क्या है एक तरीके से स्लो ट्विच मसल फाइबर को ट्रेन कर रहे हो, तो उससे क्या आपकी जो बॉडी की जो एक नेचुरल टेंडेंसी होती है वो थोड़ी स्लो हो जाती है। तो उसको हमें नहीं करना, हमें फास्ट ट्विच मसल फाइबर को ट्रेन ज़्यादा करना है, जिसमें कि आपकी स्प्रिंटिंग हो गई, एजिलिटी वर्क हो गया, क्विकनेस वर्क हो गया, लैडर ड्रिल वगैरह, ये सब पे हमें ज़्यादा फोकस करना है। तो इस तरीके से आपको ट्रेनिंग करनी है। चौथा पॉइंट मैं यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा कि आपको एक जो आपका जो बॉलिंग रनअप है ना, वो बहुत ज़्यादा डिक्टेट करता है आपकी बॉलिंग को। तो अपने रनअप पे जरूर फोकस करो कि आपको आपकी रनिंग टेक्निक अच्छी हो, आपको रनिंग पैटर्न अच्छा हो, एक अच्छा रिदम, आप स्लो स्टार्ट करो, बीच में थोड़ा इंक्रीज करो, एंड में पुश करो।
अब इनको कैसे करना है, क्या ड्रिल कर सकते हो, क्या टेक्निक इंप्रूव करनी है। Fast bowling लेसन सीरीज़ में fast bowling जो लेसन हमारे सिक्स सेवन एट है वो तीनों रनअप के ऊपर है, उसको जाके आप जरूर चेकआउट करें तो आपके जितने भी रनअप को लेके डाउट है वो सारे क्लियर होंगे और उससे आपको जरूर बेनिफिट मिलेगा। तो मैं समझता हूँ ये चार पॉइंट है, अगर आपको ध्यान में रखोगे और इन गलतियों को नहीं करोगे तो ज़रूर आपकी जो स्पीड है उससे इम्प्रूवमेंट आपको मिलेगी देखने को। तो इन तीनों चारों पॉइंट को आपको ध्यान रखना है और रेगुलर तरीके से प्रैक्टिस करनी है, जैसे मैं बता रहा हूँ कंसिस्टेंसी के साथ में। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करना, शेयर करना, सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you so much.